हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम विनीत पांडे, आप देख रहे हैं 2Pi classes. Force and laws of motion को हम लोग S.CHAND बुक से बच्चों सॉल्व कर रहे थे। पेज नंबर 75 क्वेश्चन नंबर 25 तक हम सॉल्व कर चुके हैं। इस वीडियो में लेंगे क्वेश्चन नंबर 26 से। बट इसके पहले एक इन्फॉर्मेशन, अगर इसके पहले के आपको वीडियोस चाहिए या मोशन चैप्टर के S.CHAND का सोल्यूशन चाहिए, एनसीईआरटी चाहिए, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर चाहिए, यूट्यूब पे टाइप करिए motion NCERT solutions by 2Pi classes, motion S.CHAND solutions by 2Pi classes, तो आपको सॉल्यूशंस मिल जाएंगे। आइए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। सो क्वेश्चन नंबर 26 कह रहा है 10 gram bullet travelling at 200 metre per second strikes and remain embedded in 2 kilogram target. Okay, तो ध्यान दें बच्चों, मान लो कि ये देखिए ये बुलेट है, डायग्राम बना के करोगे क्वेश्चन कभी गलत नहीं होगा। ये एक बुलेट है इस तरीके से, ये बुलेट है और बुलेट का मास कितना है 10 ग्राम, ठीक। तो यहाँ पर मैं आपको देखिए यहीं पर कर लेते हैं, देखिए क्या दिया उसने आपको, मास ऑफ बुलेट, ठीक, बी, बी का मतलब बुलेट, मास ऑफ बुलेट कितना दिया हुआ है चेक कर लीजिए 10 ग्राम। अब एक बात बताओ बच्चों, 10 ग्राम मास दिया हुआ है ग्राम में, तो ये आपकी जिम्मेदारी है कि मास को आप किलोग्राम में निकाल लें, ठीक। सबसे पहले मास को किलोग्राम में कन्वर्ट करिए। सो 10 ग्राम को हम 1000 से डिवाइड करेंगे और ये ग्राम किस में आ जाएगा, किलोग्राम में, ठीक। ये कट गया यहाँ से, और यहाँ से क्या आ गया, मास ऑफ बुलेट आ गया कितना, 0.01 किलोग्राम। ओके स्टूडेंट्स, तो इस तरीके से मास ऑफ बुलेट कितना आ गया, 0.01 किलोग्राम। कह रहा है कि ये कितनी स्पीड से ट्रेवल कर रही है, यानी कि इसकी वेलोसिटी अभी कितनी है, ध्यान से सुन लीजिए। मान लीजिए इसकी वेलोसिटी को मैंने यू से दिखाया है, किससे दिखाया है, यू से, ठीक। तो इसकी वेलोसिटी कितनी है, यू बी, यू बी का मतलब वेलोसिटी ऑफ द बुलेट कितनी है, 200 मीटर पर सेकेंड से ये जा रही है, ठीक है स्टूडेंट्स। अब ध्यान से सुनिएगा, सामने एक ब्लॉक रखा हुआ है, कोई एक ब्लॉक रखा है, remains embedded in 2 kilogram target, ठीक। सामने एक ब्लॉक है, ब्लॉक लकड़ी का कोई ब्लॉक है, मान लो भाई ये एक ब्लॉक रखा हुआ है इस तरीके से, ठीक, यही इसका टारगेट है। तो ये बुलेट आएगी इस टारगेट पे आके एम्बेडेड हो जाएगी, एम्बेडेड मतलब धंस जाती है अंदर इसमें, ठीक है, अंद-, ऐसे अंदर पेनिट्रेट करके धंस जाएगी अंदर। तो ये टारगेट इसका रखा हुआ है, ये टारगेट है, ठीक। टारगेट को मैंने ब्लॉक मान लिया, ये जो टारगेट है कोई लकड़ी का ब्लॉक रखा होगा, वुडन ब्लॉक रखा होगा, ये ब्लॉक है कोई, ठीक है, मान लो वुडन ब्लॉक है, अरे भाई मान लो, ठीक। इसका मास कितना है, इसका मास कितना है 2 किलोग्राम। अब ध्यान से सुनिए बच्चों, इसकी वेलोसिटी कितनी है, यू, यू टी, यू टी का मतलब वेलोसिटी ऑफ टारगेट, ठीक। ये कितनी है वेलोसिटी बताओ, 0 है, चेक कर लो, बेचारा रेस्ट पे अभी रेस्ट पे है कि नहीं है, ठीक। अब आप एक काम करो, यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर दो, ठीक। लाइन क्यों ड्रॉ कर रहे हैं, अभी क्या हुआ है, ये बुलेट यहाँ से आ रही है, इसमें एम्बेडेड हो जाएगी, और जब एम्बेडेड, एम्बेडेड हो जाएगी तो ध्यान से चेक करिए, कह रहा है कि which is original at rest but free to move. ये जो ब्लॉक है वो रेस्ट पे लेकिन फ्री टू मूव, लेकिन चल सकता है, कह रहा है। मतलब ये जब आके इसमें एम्बेडेड होगी, यानी कि इस पे force लगाएगी, तो ब्लॉक के साथ बुलेट के साथ एक सिस्टम बनेगा ब्लॉक और बुलेट का, और वो आगे चलेगा। तो कह रहा है at what speed does the target move off, ठीक है, टारगेट कौन सी वेलोसिटी से आगे बढ़ेगा। अब मेरी बात ध्यान से सुनिए, समझिए जरा।
यहां पर बिफोर का केस है, अभी इसने इसमें स्ट्राइक नहीं किया है, ये बिफोर का केस है, बिफोर स्ट्राइकिंग, बिफोर स्ट्राइकिंग, अभी बुलेट ने आके इस ब्लॉक में स्ट्राइक नहीं किया, अभी करेगा। जब करेगा तो क्या होगा, कैसा डायग्राम बनेगा, यहां पे ध्यान से चेक करें। ये ब्लॉक तो वही है, ठीक है, ये ब्लॉक तो वही है आपका, ठीक। अब इसमें आके बुलेट एम्बेडेड हो गई, सपोज ये बुलेट इस तरीके से इसमें आके एम्बेडेड हो गई, धस गई बुलेट लकड़ी के ब्लॉक के अंदर, ये इस तरीके से, ओके। अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, एक बात बताओ, बुलेट जब इस ब्लॉक में धस जाएगी अंदर, ठीक, तो क्या mass of the bullet change होगा? नो सर, मास क्यों चेंज होगा भाई, ठीक। तो मास ऑफ द बुलेट तो अभी भी उतना ही है, मास ऑफ द बुलेट तो अभी भी उतना ही है। कितना है mass of the bullet, check कर लीजिए, zero point zero one, zero point zero one kilogram. Mass of the bullet तो अभी भी उतना ही है, और मास ऑफ द ब्लॉक, ठीक, मास ऑफ द टारगेट आप बोल सकते हो एम टी, ठीक, मास ऑफ द टारगेट भी अभी भी उतना ही है, मास ऑफ द टारगेट अभी भी कितना है, एम टी का मतलब मास ऑफ द टारगेट, ठीक, मास ऑफ द टारगेट यानी कि जो ब्लॉक था ब्लॉक का मास भी नहीं चेंज होगा, ठीक, समझ गए। लेकिन ध्यान से सुनिए, अब जैसे ही इसमें एम्बेडेड हो जाएगी तो बुलेट कितनी वेलोसिटी से चलेगी और ब्लॉक कितनी वेलोसिटी से चलेगा, तो जवाब है दोनों सेम वेलोसिटी से चलेंगे। मानते हो कि नहीं मानते हो इस बात को? बुलेट भी कितनी वेलोसिटी से चलेगी, वी से, टारगेट भी कितनी वेलोसिटी से चलेगा, वी से। अरे भाई बुलेट जाके ब्लॉक में लग चुकी है, दोनों साथ साथ चल रहे हैं ना, तो दोनों की वेलोसिटी सेम होगी। इसीलिए तो मैं कह रहा हूं कि mass of the block, sorry mass of the bullet change नहीं हुआ, मास ऑफ द टारगेट नहीं चेंज हुआ, लेकिन दोनों एक ही वेलोसिटी से चलेंगे। माना कि बुलेट भी वी वेलोसिटी से आगे चलेगा एम्बेडेड होने के बाद, और टारगेट भी वी वेलोसिटी से आगे चलेगा एम्बेडेड होने के बाद, यानी कि ये पूरा सिस्टम, ये पूरा सिस्टम वी वेलोसिटी से आगे बढ़ेगा इस तरीके से, ये वी वेलोसिटी से ऐसे आगे बढ़ेगा, ठीक, ओके स्टूडेंट्स। अब यहां पर आपके पास दो सिनेरियो हैं, बिफोर स्ट्राइकिंग वाला और आफ्टर स्ट्राइकिंग वाला, आफ्टर स्ट्राइकिंग, आफ्टर स्ट्राइकिंग, और आपको यही वी की वैल्यू निकालनी है, आपको बताना है कि किस स्पीड से ये टारगेट आगे मूव करेगा। आफ्टर स्ट्राइकिंग का केस ये रहा आपके सामने, ठीक। अब सुनो ध्यान से, देखो यहां पर कुछ नहीं करना है, आप कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम लगा दीजिए। क्या? Momentum before is equals to momentum after, moment total momentum before striking is equals to total momentum after striking. अब सुनिए, टोटल मोमेंटम बिफोर स्ट्राइकिंग कितना हो जाएगा, यहां पे कर दूं, देखो टोटल, टोटल मोमेंटम, और बिफोर वाले कॉलम में कर रहे हैं इसलिए बिफोर स्ट्राइकिंग आप समझ लेना। टोटल मोमेंटम बिफोर स्ट्राइकिंग कितना हो जाएगा, टोटल मोमेंटम कैसे निकालोगे, बुलेट का मोमेंटम प्लस ब्लॉक का मोमेंटम, यानी कि बुलेट का मोमेंटम प्लस टारगेट का मोमेंटम। बुलेट का मोमेंटम कैसे निकालोगे, मोमेंटम कैसे निकालते हैं, mass into velocity, mass into velocity, ठीक। तो बुलेट का मास कितना है 0.01 और बुलेट की वेलोसिटी कितनी है 200, तो ये आ गया मोमेंटम किसका, बुलेट का, और प्लस ब्लॉक का मोमेंटम, ब्लॉक का मोमेंटम कैसे निकालोगे, mass of the block 2 kilogram into velocity of the block कितना था, 0 था, 2 इंटू 0। अब यहाँ से पॉइंट हटाएंगे और यहाँ 100 आ जाएगा, ये 100 से 100 कट गया, ठीक है, 2 इंटू 1 2, सो यहाँ से आएगा 2, 2 इंटू 0, 0, 2 प्लस 0 कितना आता है, 2 आता है, ठीक। तो इस तरीके से टोटल मोमेंटम कितना आ गया, 2 किलोग्राम मीटर पर सेकंड, कितना आ गया, 2 किलोग्राम metre per second. Okay students, तो इस तरीके से जो टोटल मोमेंटम, मोमेंटम था बिफोर स्ट्राइकिंग वो कितना था, 2 किलोग्राम मीटर पर सेकंड। अब टोटल मोमेंटम आफ्टर स्ट्राइकिंग ये कितना हो जाएगा, टोटल मोमेंटम आफ्टर स्ट्राइकिंग, ठीक, कैसे निकालोगे टोटल मोमेंटम, तो जवाब है mass of the bullet into velocity of the bullet. तो मास ऑफ द बुलेट कितना है, 0.01, velocity of the bullet v है, और प्लस मास ऑफ द, भाई ये रहा आपका बुलेट का मोमेंटम और प्लस ब्लॉक का मोमेंटम, यही तो करोगे ना, दोनों का मोमेंटम ऐड कर दोगे, ठीक। तो बुलेट का मास 0.01 किलोग्राम, वेलोसिटी कितनी v, m into we, ठीक। इसी तरीके से मास ऑफ द <clears throat> इसी तरीके से मास ऑफ द target या ब्लॉक कितना है 2, और उसकी वेलोसिटी कितनी है v, ठीक। तो यहाँ से देखिए v कॉमन आ जाएगा, ये फर्स्ट टर्म है, सेकंड टर्म v कॉमन आ जाएगा, तो यहाँ से हो जाएगा 0.01 और प्लस 2 और v आ गया बाहर। अब 2 में हम 0.01 ऐड करेंगे, सो 2.01 आ जाएगा इंटू we आ जाएगा। ये लीजिए 2.01 इंटू में क्या आ गया, v आ गया, ये ऐड हो गया दोनों, इंटू में v आ गया। तो ये टोटल मोमेंटम आफ्टर स्ट्राइकिंग, ये टोटल मोमेंटम बिफोर स्ट्राइकिंग। अब according to, according to conservation of momentum, ठीक है, अब हम क्या लगाएँगे, कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम, ठीक, कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम लगाएँगे। तो कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम क्या कहता है कि अगर किसी सिस्टम को, किसी सिस्टम पे एक्सटर्नल फोर्स ना लगाया गया हो तो जितना मोमेंटम बिफोर होता है उतना ही आफ्टर होता है, पता है आपको, मो-, नेट मोमेंटम कंजर्व रहता है। यानी कि क्या लिखेंगे हम, टोटल मोमेंटम या net momentum, total momentum before striking, before striking is equals to total momentum after striking is equals to total momentum after striking. बस अब लिख दीजिए टोटल मोमेंटम बिफोर स्ट्राइकिंग कितना था, 2 kilogram metre per second is equals to total momentum after striking कितना आ रहा है, जाके देखिए पीछे, टोटल मोमेंटम बिफोर कितना था 2 kilogram metre per second, total momentum after striking कितना है 2.01 into V. Okay, so total momentum after striking 2.01 into V, और वी की वेलोसिटी वी आपको निकालना है यहाँ पर, तो ये मल्टीप्लाई इधर आके डिवाइड करेगा, यानी कि वी डिवाइड कर, वी आएगा कैसे, 2 में डिवाइड करेगा कौन, 2.01। ये लीजिए, अब इसको आपको सॉल्व करना है बस, ठीक। कैसे सॉल्व करेंगे, 2 से 2 काट मत देना भाई, ठीक। अब देखो यहाँ से पॉइंट हटाओगे तो ऊपर डबल जीरो आएगा, यानी कि 200 डिवाइडेड बाय कितना हो गया 201, ठीक। अब 200 को डिवाइड लगाइए 201 से। कैसे लगाएंगे, ध्यान से चेक करो बच्चों। 201 का टेबल ऐसा पढ़ो कि या तो 200 आ जाए या तो 200 से छोटा आ जाए, ठीक ना। टेबल पढ़ना आता है आपको। तो देखिए 200 इंटू वन तो कितना आ जाएगा, सॉरी 201 का टेबल पढ़ना है ना, 201 से डिवाइड कर रहे हैं, ठीक है ना। सो 201 इंटू वन कितना होता है, 201 होता है। ये तो भाई प्रॉब्लम हो गई क्या, ये तो 200 से ज़्यादा आ गया। जब ऐसा होता है तो हम रिवर्स ऑर्डर में टेबल पढ़ते हैं, मतलब 201 जीरो ज़ा कितना आ जाएगा, 0। तो 201 इंटू जीरो कितना आ जाएगा, 0। तो 201 जीरो ज़ा कितना आ गया, 0 आ गया। 200 माइनस 0 200, ठीक। अब यहाँ पे डेसिमल लगाएंगे, 0 बढ़ाएंगे, ओके। अब देखिए ये 9 टाइम्स जाएगा, चेक कर लीजिए, 201, 201 इंटू नाइन, नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन जीरो ज़ा जीरो, नाइन टू ज़ा एटीन, ठीक। तो 1809 आ गया। तो ये देखिए यहाँ से आ गया 1809, माइनस करो, ten minus nine one, ten यहाँ बचेगा nine, nine minus zero nine, nine minus eight one, और यहाँ से 1 चला गया होगा तो 1 माइनस 1 नथिंग, डेसिमल की हेल्प से 0 लगाएंगे, फिर से 9 टाइम्स जाएगा, ठीक। तो कितना आ जाएगा, 1809 आ गया। लीजिए फिर से माइनस करिए, टेन माइनस नाइन वन, यहाँ बचेगा 0, टेन माइनस यहाँ बचेगा 0, है ना। सो 0 माइनस 0 0 होता है, और यहाँ नाइन माइनस एट वन आ जाएगा, ठीक है। फिर वापस से ऐड कर लो, nine plus one ten one और एट प्लस वन, बिल्कुल सही है, ठीक, बिल्कुल सही है भाई, चेक कर लो, nine plus, uh, nine plus one ten one जाएगा, है ना। देखो 1 अगर प्रॉब्लम है तो वापस से आप इन दोनों को ऐड कर लो, अगर आपका 1910 आ गया तो ठीक है, nine plus one ten one, eight plus one nine, और ये बिल्कुल सही किया है, ठीक है ना। तो इस तरीके से अब सुनो ध्यान से, फिर 101 आ गया, अब डेसिमल की हेल्प से 0 लगाओगे, ठीक है ना, यहाँ पे डेसिमल की हेल्प से 0 लगाया, अब 201 ये जाएगा लगभग 5 टाइम्स, ठीक। तो फाइव वन द फाइव, चेक कर लो, 201 इंटू फाइव करो, फाइव वन द फाइव, फाइव जीरो द जीरो, फाइव टू ज़ टेन, वन थाउजेंड फाइव, बस इतना काफ़ी है, डेसिमल के 3 प्लेस तक निकाल लिया, काफ़ी है, ठीक। अब ध्यान से सुनो, सो यहाँ से आ गया कितना, 0.995, क्या मीटर पर सेकेंड। ओके स्टूडेंट्स, तो 0.995 मीटर पर सेकेंड से पूरा सिस्टम आगे की डायरेक्शन में चलेगा। बात समझ आ गई कि नहीं आ गई? अब देखो <clears throat> तो बस यही आपका आंसर है, छोड़ दीजिए, ठीक है स्टूडेंट्स, ओके। <clears throat> हम्म, ठीक है, मतलब अप्रॉक्सीमेटली इक्वल टू अगर आप इसको बोल दोगे 0.995 का मतलब अप्रॉक्सीमेटली इक्वल टू ये 1 मीटर पर सेकेंड के वेलोसिटी से आगे की डायरेक्शन में चल रहा है अप्रॉक्सीमेटली, यानी कि एक सेकंड में 1 मीटर मूव कर जाएगा, इतना तेज बुलेट आ रहा है पीछे से, सोचो। तो अब आप इसको कॉपी कर लीजिए, ऐसा करके आप आंसर यहाँ पे छोड़ सकते हो, ठीक है स्टूडेंट्स। देखिए देखिए एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, शायद कुछ टीचर्स देख रहे होंगे, तो आंसर जो S.CHAND में आ रहा है वो कैसा आ रहा है, 0.995 आ रहा है ना S.CHAND में पीछे, सॉरी S.CHAND में आ रहा है 0.99 आ रहा है, ठीक है ना। तो आप बोलोगे ये कैसे, तो उन्होंने डेसिमल के 2 प्लेस तक ही डिवीजन किया फिर छोड़ दिया है, लेकिन अगर 3 प्लेस तक करके राउंड ऑफ करोगे तो लास्ट में क्या है, 5 है। 5 होता है तो हम क्या करते हैं, हम चेक करते हैं कि इससे पहले वाला डिजिट इवन है कि ऑड है, ऑड है तो इवन है तो छोड़ दो, ऑड है तो जोड़ दो। तो इसके आगे क्या है, ऑड है, तो 1 ऐड करेंगे यहाँ। अब सोचो जरा, इसमें 1 ऐड करोगे nine plus one ten one जाएगा, nine plus one ten one point zero zero आ गया कि नहीं आ गया बताओ। अगर राउंड ऑफ करने पे आ ही जाओगे तो 1.00 यानी कि 1 के इक्वल आ जाएगा, ठीक, यानी कि लगभग लगभग 1 मीटर पर सेकंड इसकी वेलोसिटी। यही बात तो मैं भी आपसे कह रहा था, अगर आप ऐसे छोड़ दोगे तब भी सही है, अप्रॉक्स में 1 मीटर पर सेकंड लिख के छोड़ोगे तब भी सही है, ठीक। और उसके बाद अगर आप 0.99 मीटर पर सेकंड लिखोगे तब भी सही, कोई गलत ही नहीं कर सकता है, कोई गलत नहीं करेगा भाई। 1 बोलो 0.99 बोलो, क्या ही फर्क पड़ेगा, दोनों भाई वेलोसिटी मेजर कर रहे हो आप, लगभग लगभग दोनों वेलोसिटी सेम ही तो है। 1 मीटर पर सेकंड, एक सेकंड में 1 मीटर जाए या एक सेकंड में 0.99 मीटर जाए, लगभग तो उतना ही जाएगा। केवल 0.01 मीटर का डिफरेंस आ रहा है 1 और 0.99 में, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है ना, उतना तो कोई मेजर भी नहीं करेगा। नाउ तो अब आपने देखा किस तरीके से इस क्वेश्चन को हमने हैंडल किया। डायग्राम बना लीजिए, कभी भी गलत नहीं होगा, ठीक है, नोट कर लीजिए। एक तो ये है आपका, और जो नेक्स्ट स्लाइड है वो ये है, ये लीजिए, नोट कर लीजिए। नाउ स्टूडेंट्स लेते हैं क्वेश्चन नंबर 27। कह रहा है body of mass 2 kilogram is at rest. ये एक बॉडी है और इसका मास कितना है बच्चों, इसका मास है 2 किलोग्राम। कितना है, 2 किलोग्राम। अभी ये रेस्ट पे, देखिए अगर कोई बॉडी रेस्ट पे तो उसकी वेलोसिटी कितनी होगी, 0, ठीक। तो इसकी वेलोसिटी को हमने यू से दिखाया, हमने बोला भाई इसकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, 0। अभी ये रेस्ट पे, अब क्या होगा, what should be the magnitude of the force which will make the body move with a speed of 30 metre per second at the end of 1 second, ठीक है। अब ध्यान से सुनो, अब क्या किया इन्होंने, सिनेरियो देखो क्या चल रहा है। अब बॉडी आपकी वही है, ठीक है, इस बॉडी के ऊपर कह रहे हैं कितना force लगाएँ, उस force का मैग्नीट्यूड बताओ। कह रहा है इस बॉडी के ऊपर कितना force लगाएँ कि उस force को लगाने के बाद एक सेकंड के बाद, कितने सेकंड के बाद, टाइम कितना दे रखा है, at the end of 1 second, मतलब टाइम दे रखा है आपको 1 सेकंड, ठीक। कह रहा है इस बॉडी पे कितना force लगाएँ कि एक सेकंड के बाद इसकी वेलोसिटी कितनी हो जाए, 30 मीटर पर सेकंड। स्पीड बोलो, वेलोसिटी बोलो, बात सेम है, चैप्टर नंबर 1 से बता रहा हूँ, मोशन स्ट्रेट लाइन में स्पीड बोलो, वेलोसिटी बोलो, बात सेम है। तो वही चीज़ है, एक सेकंड के बाद कह रहा है ये बताओ कि 1 सेकंड के बाद भाई इसकी वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, ये बताओ कि इस पे, sorry I am very sorry, velocity नहीं पूछा है, force पूछा है, ठीक। कह रहा है कि ये बताओ इस पे कितना force लगाएँ कि एक सेकंड के बाद इसकी वेलोसिटी कितनी हो जाए, 30 मीटर पर सेकंड हो जाए। ओके स्टूडेंट्स, <clears throat> सो ये अब देखिए जरा, कैसे करेंगे इस सवाल को? तो इस सवाल को हम करेंगे, अगर आप ध्यान से चेक करो तो बॉडी की वेलोसिटी में चेंज आ रहा है, जीरो से बढ़ के कितनी हो गई, v, यानी कि थर्टी हो गई, ठीक। तो इसको करने के दो तरीके हैं, या तो आप डायरेक्ट कर दो, आपने पढ़ा है force is equals to क्या होता है, बताइए, force is equals to क्या होता है, rate of change of momentum, और rate of change of momentum को न्यूटन सेकंड लॉ से भाई rate of change of momentum is directly proportional to force applied, ठीक। तो F is equals to क्या होता था, m in the bracket v minus u by t, ठीक है, निकाल लीजिए यहाँ से, F is equals to m, m कितना दिया है two kilogram in the bracket v, v final velocity कितनी है थर्टी माइनस यू, यू कितना है जीरो और डिवाइडेड बाय टाइम, टाइम कितना है वन सेकेंड है, तो यहाँ से force आ जाएगा कितना twenty into thirty minus zero, thirty divided by one का कोई मतलब नहीं है, नीचे वन है तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं, कितना हो गया टू इंटू, um, टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स हंड्रेड, ओके। यहाँ पे ओके ओके एक मिस्टेक मेरे से हो गई बच्चों, ये बाहर टू लिखा है, कितना लिखा है बाहर टू लिखा है, ओके। सो टू इंटू थर्टी कितना हो जाएगा सिक्सटी न्यूटन का force अप्लाई करने पर ये बॉडी एक सेकंड के बाद कितनी वेलोसिटी गेन कर लेगी, थर्टी मीटर पर सेकंड। इसी को करने का दूसरा तरीका था कि force is equals to mass into acceleration लगाते। एक्चुअल में आपने कुछ नया नहीं किया है, आपको जो फॉर्मूला पता है यहाँ पर, अ, न्यूटन सेकंड लॉ से कि rate of change of momentum force के इक्वल होता है, तो F is equals to M in the bracket v minus u by t, ठीक है ना। तो ये बात जो आपको पता है, तो यहाँ पर v minus u by t ये जो चीज़ है यही तो क्या है, एक्सेलरेशन है, चेक कर लो, यही तो क्या है, एक्सेलरेशन है। चैप्टर नंबर वन में पढ़ा था F is equals to M और v minus u by t, v minus u by t को हम एक्सेलरेशन बोलते थे, ठीक। तो या तो आप F is equals to M में लगा लो, इसके लिए एक्सेलरेशन आपको अलग से कैलकुलेट करना पड़ेगा, तो एक्सेलरेशन आप कैलकुलेट कर लो, कैसे निकालते हैं, v minus u by t से v कितना है थर्टी माइनस यू कितना है जीरो है, टाइम कितना है वन है, thirty minus zero thirty by one कितना आ जाएगा थर्टी क्या मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये लीजिए एक्सेलरेशन आ गया, और एक्सेलरेशन को यहाँ पे लाके रख दो, तो F is equals to M, mass कितना है टू किलोग्राम, एक्सेलरेशन कितना है थर्टी मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो force कितना आ जाएगा, force का ऐसा यूनिट क्या होता है न्यूटन। ये लीजिए इस तरीके से कर लीजिए, ठीक। तो जैसे आपको पसंद है वैसे आप कर सकते हो, नोट कर लीजिए। Now students लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, कह रहा है a body of mass five kilogram, तो एक बॉडी है उसका मास कितना है फाइव किलोग्राम, डायग्राम बना लीजिए इस तरीके से, ये कोई बॉडी है इसका मास है five kilogram, is moving with a velocity of ten metre per second. ध्यान से सुनिए, आप ऑब्जर्वर हो, आपने जैसे ही उस बॉडी को देखा तो उसकी वेलोसिटी कितनी थी फाइव मीटर पर सेकेंड, यानी कि जो वेलोसिटी है फाइव मीटर पर सेकेंड ये है आपकी क्या फाइव नहीं टेन दिया हुआ है, ठीक है। जो वेलोसिटी टेन मीटर पर सेकेंड दिया हुआ है, जैसे ही ऑब्जर्वर ने देखा तो ये इनिशियल वेलोसिटी है, ठीक, यू से दिखाएंगे इसको। अब क्या कहता है, a force is applied to it so that in twenty five second, इस पे आपने एक force अप्लाई किया और आफ्टर twenty five second time t is equals to twenty five second के बाद क्या होता है भाई, इसकी वेलोसिटी बढ़ जाएगी। अब इसकी वेलोसिटी टेन से बढ़ के कितनी हो गई है thirty five metre per second, it attains a velocity of, तो फाइनल वेलोसिटी दी आपको थर्टी मीटर पर सेकेंड, ठीक है ना। अब आपसे बोला है calculate the value of the force applied, ठीक है, कितना force लगाया गया इस बॉडी पे, कितना force लगाया गया फाइव किलोग्राम मास वाली बॉडी पे जो कि टेन मीटर पर सेकेंड से चल रही थी, कितना force लगाया गया कि 25 सेकंड के बाद इसकी वेलोसिटी कितनी हो गई, 35 मीटर पर सेकंड हो गई। force निकालना है, बहुत आसान है। निकालने के दो तरीके हैं, या तो आप F is equals to M into A लगा दो और एक्सेलरेशन को साइड में अलग से निकाल लो। एक्सेलरेशन क्या होता है, v minus U by T, change in velocity divided by time, v minus U, v कितना है 35 माइनस यू कितना है, यू चेक कर लो, यू कितना है, यू है 10 डिवाइडेड बाय टी, टी कितना है 25 है, ठीक। तो यहाँ से कितना आएगा 35 माइनस 10 कितना होता है 25 होता है, 25 बाई 25 कितना होता है 1 होता है, कट जाएगा ना, तो 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये लो, ये एक्सेलरेशन आ गया आपका, ठीक है स्टूडेंट्स। ला के यहाँ पे रख दीजिए, F is equals to mass into acceleration, mass into acceleration, mass क्या होता है 5 किलोग्राम दिया हुआ है, एक्सेलरेशन 1 है, तो 5 इंटू 1 5 न्यूटन, तो कितना force लगाया गया 5 न्यूटन। एक तो ये तरीका है। दूसरा तरीका ये है कि आप बोलते हैं कि भाई न्यूटन सेकंड लॉ से हमने क्या पढ़ा है, rate of change of momentum is directly proportional to force applied, यानी कि एफ इज इक्वल्स टू क्या होता है M in the bracket V minus U by T, ठीक है। यहाँ पर ये देखिए M in the bracket V minus U by T, ये क्या है, ये rate of change of momentum है और यही तो force के इक्वल होता है न्यूटन सेकंड लॉ से, ठीक। तो यहाँ से अगर आप निकालते तो एम, एम कितना आ जाता 5 in the bracket 5 into V minus U, V कितना है 35 माइनस यू कितना है, यू है आपका 10 डिवाइडेड बाय टाइम कितना है, टाइम आपका 25। तो आप सॉल्व करते तो मिलेगा आपको वही। क्यों सर? क्योंकि ये जो है ना v minus U by T, यही तो एक्सेलरेशन है, चेक कर लो, तो m इंटू ए, ठीक। तो ऐसे आप कैलकुलेट कर लीजिए, आपका आंसर वही आने वाला है। Okay, so 5 newton force is required here. Okay, note कर लीजिए। Now students लेते हैं क्वेश्चन नंबर 29। कह रहा है कार ऑफ मास 2400 किलोग्राम, तो एक कार का मास कितना है 2400 kilogram, this is moving with a velocity of 20 metre per second. तो एक कार जा रही है, आप ऑब्जर्वर, जैसे ही आपने कार को देखा उसकी वेलोसिटी कितनी थी 20 मीटर पर सेकेंड थी, ठीक। यानी कि इनिशियल वेलोसिटी कितनी है 20 मीटर पर सेकेंड है। ओके स्टूडेंट्स, कह रहा है कि it is stops in 10 second on applying brake. अब इस पे ब्रेक लगा और ये स्टॉप हो गई, ठीक। तो स्टॉप अगर हो गई है तो टाइम कितना दिया हुआ है 10 सेकंड, यानी कि 10 सेकंड तक के लिए आपने ब्रेक लगाया उस पर और ये स्टॉप हो गई, यानी कि फाइनल वेलोसिटी कितनी हो जाएगी 0। जब भी कोई बॉडी की जब भी कोई बॉडी रेस्ट पे आती है तो उसकी फाइनल वेलोसिटी को v से दिखाते हैं और v हो जाएगा 0। भाई रेस्ट पे आ गई ना तो फाइनल वेलोसिटी 0 हो गई, ठीक। कह रहे calculate the retardation and the retarding force. आपको रिटार्डेशन बताना है और रिटार्डिंग force बताना है। अब मेरी बात ध्यान से सुनिए, रिटार्डेशन क्या होता है, नेगेटिव एक्सेलरेशन होता है। चैप्टर नंबर 1 में आपने पढ़ा है, नहीं पढ़ा है तो सुन लो। आप एक्सेलरेशन निकाल लो, जब भी ब्रेक लग रहे हैं यानी कि जब भी वेलोसिटी डिक्रीज कर रही है, जब भी स्पीड डिक्रीज कर रही है, आप एक्सेलरेशन निकाल के रख लो, वो एक्सेलरेशन पक्का नेगेटिव में आएगा। फिर नेगेटिव का साइन हटा के तब आपको रिटार्डेशन लिखना है यहाँ पर। ओके, सो यहाँ पे देखिए एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या होता है, एक्सेलरेशन का change in velocity divided by time, है ना, v minus U by T. Value रखो a is equals to v, v कितना है 0 मीटर पर सेकेंड, Final velocity zero metre per second, U कितना है ट्वेंटी है, so zero minus twenty divided by time कितनी देर में हो रहा है, टेन सेकंड में हो रहा है, तो यहाँ से हो जाएगा A is equals to zero minus twenty कितना होता है, minus twenty divided by ten, okay, ten one ज़ा टेन टू ज़ा, सो एक्सेलरेशन कितना आ गया माइनस टू क्या मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ओके, ये एक्सेलरेशन आ गया, लेकिन आपको रिटार्डेशन बताना है, ठीक। तो फर्स्ट आंसर मैं यहाँ करने जा रहा हूँ, यहाँ पे देखिए आंसर रिटार्डेशन जो आएगा आपको, रिटार्डेशन, रिटार्डेशन जो आएगा आपको वो कितना आएगा, सुन लो, माइनस साइन हटा के तब आंसर बताइएगा, नहीं रॉन्ग हो जाएगा। रिटार्डेशन को कभी माइनस के साइन के साथ नहीं लिखा जाता है। तो रिटार्डेशन हो गया टू मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ये हो गया रिटार्डेशन, ठीक। उसके बाद रिटार्डिंग force अगर आपको निकालना है तो बहुत आसान है, retarding force, okay, suppose retarding force कितना है, एफ, फॉर्मूला लगेगा force का F is equals to M into A, mass कितना है, मास है आपका चौबीस सौ, twenty four hundred kilogram into acceleration. अब एक्सेलरेशन की जगह क्या आना चाहिए, रिटार्डेशन आना चाहिए, ठीक। तो रिटार्डेशन कितना है आपका, या अगर आपको एक्सेलरेशन माइनस में रखना है तो रख दो, उससे फर्क पड़ता नहीं है, ठीक है, आपका आंसर बस माइनस में आ जाएगा, लेकिन आपको एब्सोल्यूट वैल्यू लेना है, माइनस हटा के तब आपको बताना है कि भैया रिटार्डिंग force इतना है, ठीक। तो टू इंटू यहाँ आ जाएगा forty eight, forty eight hundred, आगे आ जाएगा माइनस और ये न्यूटन, ठीक। तो here minus sign shows that the force is opposing the motion. Force minus sign क्या दिखा रहा है, माइनस साइन ये दिखा रहा है कि जो force अप्लाई हो रहा है ब्रेक्स के द्वारा वो मोशन के अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है, यानी कि वो मोशन को अपोज करना चाहता है, मोशन को स्टॉप करना चाहता है, ठीक, ये मतलब है इसका। तो जब आप आंसर लिखेंगे तो माइनस साइन लगा के नहीं लिखेंगे, सुन लीजिए, क्योंकि उसने केवल रिटार्डिंग force का आपको magnitude पूछा है कि भाई कितने रिटार्डिंग force लगता है कार के ऊपर जब ब्रेक लगाई जाती है, ठीक। तो रिटार्डिंग force कितना आ गया यहाँ पर, is equals to minus हटा के तब आंसर लिखना है, फोर्टी एट हंड्रेड न्यूटन का रिटार्डिंग force आ गया, ओके। सो नोट कर लीजिए। Now students question number thirty देखिए, कह रहा for how long, how long का मतलब कितने टाइम तक के लिए, याद रखिएगा, how long का मतलब कितने टाइम तक के लिए। तो यहाँ पर आपको टाइम की वैल्यू पूछी गई, याद रखिएगा, कितने टाइम तक के लिए force लगाएँ, for how long should a force of hundred newton, और force कितना लगाएँ, हंड्रेड न्यूटन का। कह रहा है कितने टाइम तक हम हंड्रेड न्यूटन का force लगाएँ किसी बॉडी पे जिसका मास कितना है, ट्वेंटी किलोग्राम है। तो मास कितना है, ट्वेंटी किलोग्राम है। That it acquires a velocity of hundred metre per second, कि वो कितनी वेलोसिटी एक्वायर कर ले, हंड्रेड मीटर पर सेकेंड। अब सुनो, इस क्वेश्चन में इनिशियल वेलोसिटी तो कुछ दे नहीं रखी है, यानी कि बॉडी रेस्ट पे आपको माननी पड़ेगी। तो ये कोई बॉडी है जिसका मास कितना है, ट्वेंटी किलोग्राम है। अब इस पे हमने, अभी ये रेस्ट पर है, कहाँ पर है, रेस्ट पे, तो इसकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। इस पे force लगाना शुरू किया और टी टाइम के बाद, ठीक है, अब ये टी टाइम कितना है यही हमको निकालना है। टी टाइम के बाद इस बॉडी की वेलोसिटी कितनी हो जाती है, इस बॉडी की वेलोसिटी हो जाती है हंड्रेड मीटर पर सेकेंड। तो बताओ कितना force लगाना पड़ेगा, ठीक। अब सुनिए, तो देखो इसको करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका क्या है, F is equals to M into A लगा दो, ठीक। दूसरा तरीका क्या है, अब मैं बार बार नहीं करके दिखा रहा हूँ, कई क्वेश्चन में मैंने करके दिखाया है, सुन लीजिए। दूसरा तरीका ये है कि आप बोल दो कि भाई न्यूटन सेकंड लॉ से rate of change of momentum is equals to force, यानी कि F is equals to M in the bracket V minus U by T. ये V minus U by T, M into V minus U by two, यही क्या है, rate of change of momentum है। तो rate of change of momentum force के प्रोपोर्शनल होता है, तो rate of change of momentum is equals to क्या हो गया, force हो गया। अब यहाँ से आप टाइम निकाल लो, ठीक। क्या करोगे, v रखो, u रखो, t को निकालना है, m रखो, f रखो, सॉल्व कर लो। दूसरा तरीका ये है क्या कि आप एक्सेलरेशन को देखिए, दूसरा तरीका क्या है कि आप यहाँ से पहले एक्सेलरेशन निकाल लीजिए। कैसे, मैं आपको चलो ये तरीका पहले बता दूं, है ना, कंफ्यूज मत हो जाओ कहीं आप। force की जगह कितना रखेंगे, देखो कुछ नहीं करना, सिंपल बताऊं, टाइम निकालना है, टाइम को पकड़ के इधर लाओ और force चला जाएगा इधर, खत्म। लो पहले ये वाला तरीका देखो, ठीक। टाइम सीधे इधर आ गया, अरे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से टाइम इधर आ गया, force उधर, तो m in the bracket v minus U divided by F, बस खत्म, सबको रख दो, आंसर आ जाएगा। M कितना रखेंगे चेक कर लो, m कितना है 20, ब्रैकेट में v minus you, v कितना है जाके चेक करो, v कितना है, v कितना है 100, ठीक। तो v कितना है 100 माइनस u कितना है 0 डिवाइडेड बाय क्या है f, f कितना है जाके चेक करिए, f कितना है, कितना है, कितना है, कितना है, कितना है, f, f, f 100 newton, तो f है 100, तो यहाँ से आ जाएगा आपके पास कितना 20 इंटू, अब ध्यान दो 100 माइनस 0 क्या होता है 100, और डिवाइडेड बाय क्या हो गया 100, तो 100 से 100 कट जाएगा, आंसर कितना आ जाएगा 20। 20 क्या सेकेंड्स, टाइम सेकंड में आएगा ऑब्वियसली, क्योंकि जब force आपका न्यूटन में है, वेलोसिटी मीटर पर सेकंड में, सब कुछ एसआई सिस्टम में, तो टाइम का एसआई यूनिट क्या होता है सेकंड, तो टाइम आएगा सेकंड में, यानी कि हमारा जो आंसर है वो क्या है 20 सेकंड का टाइम हमको लगाना पड़ेगा, ठीक है। टाइम टी is equals to कितना आ गया 20 सेकंड तक हमें ये force लगाना पड़ेगा, तब वेलोसिटी कितनी हो जाएगी 100 मीटर पर सेकंड। ये पहला तरीका है। दूसरा तरीका ये है कि आप यहाँ से पहले एक काम करिए, एक्सेलरेशन निकाल लीजिए, यहाँ से ए is equals to कितना हो जाएगा, मास यहाँ मल्टीप्लाई इधर जाके डिवाइड करेगा, तो force बाय मास, force दिया हुआ है कितना है 100 न्यूटन, ठीक, डिवाइडेड बाय मास कितना है, मास जाके चेक करो 20 किलोग्राम, ठीक, 100 न्यूटन, यूनिट लिखने की जरूरत नहीं, ठीक है। कितना आ जाएगा यहाँ से ट्वेंटी वन ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव ज़ा फाइव अपॉन वन फाइव, यानी कि एक्सेलरेशन कितना आ गया 5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक। एक्सेलरेशन की यूनिट क्या होती है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो यहाँ से एक्सेलरेशन आ चुका। अब जब एक्सेलरेशन आ चुका तो फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन आप लगा दीजिए। फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन क्या होती है, v is equals to U plus A T. Motion वाले चैप्टर में पढ़ा है, यहाँ से टाइम आ जाएगा, यस सर बिल्कुल आ जाएगा। कैसे, u इधर जाएगा तो v minus U is equals to A into T, time को फ्री करोगे, a multiply है टाइम में तो इधर आके डिवाइड करेगा, यानी कि टाइम बराबर कितना आ जाएगा v minus U by A आ जाएगा, ठीक। यहीं से निकाल लीजिए। अब v minus you, v कितना है, v कितना है 100 है, ठीक, माइनस you कितना है 0, डिवाइडेड बाय a अभी अभी निकाल के लेके आए हो कितना है फाइव है, ठीक। अब यहाँ से आप सॉल्व करो, कितना आ जाएगा, hundred minus zero hundred, hundred by five कितना आ गया, t is equals to hundred by five कितना होता है, ट्वेंटी। ये लो ट्वेंटी सेकेंड यहाँ से भी आ गया। जैसे आपको पसंद है आप वैसे सवाल को कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, नोट कर लीजिए। नाउ स्टूडेंट्स लेते हैं क्वेश्चन नंबर 31। कह रहा है कि how long will it take for a force of, how long will it take a force on, on knee of 10 newton होना चाहिए, ठीक है ना, of 10 newton to stop a mass of 2.5 kilogram is moving at 20 metre per second. अब देखिए हाउ लॉन्ग का मतलब आपको टाइम निकालना है, क्या निकालना है आपको, टाइम निकालना है। तो कितने टाइम में, अब देखो मास कितना दिया है 2.5 किलोग्राम, तो एक बॉडी है ये 2.5 किलोग्राम का इसका मास था, और पता है ये पहले से ही मोशन कर रही थी, ध्यान सुनिए, जब किसी ऑब्जर्वर ने देखा तो मोशन कर रही थी, जी हाँ देख लीजिए मूविंग एट 20 मीटर पर सेकेंड, यानी कि इसमें मोशन था और इसको स्टॉप करना है फोर्स को लगा के। इसमें मोशन था कितनी वेलोसिटी से, u is equals to, ये इनिशियल वेलोसिटी मानोगे आप, क्योंकि जब ऑब्जर्वर ने देखा तो कितनी वेलोसिटी से जा रहा था, 20 मीटर पर सेकेंड से, ठीक। तो ये 20 मीटर पर सेकेंड क्या है, इसकी इनिशियल वेलोसिटी आपको दी हुई है, ठीक है ना। उसने बोला how long will it take a force of 10 newton. अब आपने क्या किया, अपोजिट डायरेक्शन से यहाँ से एक 10 न्यूटन का फोर्स लगा दिया, ठीक। तो 10 न्यूटन का फोर्स क्या करेगा, इसको स्टॉप करेगा, ठीक। तो कितने टाइम के बाद 10 न्यूटन का फोर्स लगाने के बाद ये बॉडी रेस्ट पे आ जाएगी, ये आपसे पूछा गया है। यानी कि इसकी रेस्ट पे आने का मतलब है इसकी फाइनल वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, जीरो मीटर पर सेकंड, यानी कि जीरो हो जाएगी, ठीक। अब देखो इस सवाल को करने का बहुत ईजी तरीका है। तरीका ये अगर आपको टाइम निकालना है, ठीक है ना, तो देखिए फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, फोर्स होता है मास इंटू एक्सेलरेशन, ठीक। तो फोर्स आपको पता है, मास आपको पता है, यहाँ से आप एक्सेलरेशन निकाल लोगे, ठीक। अगर आपने एक्सेलरेशन निकाल लिया तो फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन से a is equals to v minus a is equals to, या फिर आप ऐसे कर लो, फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन से v is equals to u plus a t होता है, a पता चल जाएगा, u आपको पता है, ठीक, v आपको पता है, t आपका निकल जाएगा। कैसे, u को इधर लेके आओगे तो v minus u is equals to a into t, a यहाँ मल्टीप्लाई है टाइम में, इधर आके डिवाइड करेगा। वैसे भी सबको पता है कि टाइम का फॉर्मूला जो फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन से निकल के आता है v minus u by a निकल के आता है, ठीक है। तो अब आप किसी तरीके से a को निकाल लीजिए, तो चलिए a निकालते हैं, ठीक। एक बात यहाँ पर बताऊंगा, ध्यान से सुनिएगा। A की वैल्यू जब आएगी कैसे, F मल्टीप्लाई कर रहा है m a में, तो m a में मल्टीप्लाई कर रहा है तो m इधर आएगा तो फोर्स में डिवाइड कर देगा। लो F by m is equals to F कितना है चेक करो, F है 10 न्यूटन का, डिवाइडेड बाय मास कितना है, मास है आपका 2.5, ठीक। सॉल्व करिए, ये हटा देंगे, यहाँ जीरो लगेगा, 100 अपॉन 25 कितना होता है, 4 होता है। तो इस तरीके से आपका जो एक्सलेशन है वो कितना है, 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है। लेकिन ध्यान दें ये एक्सलेशन नहीं है, डिसलरेशन है। सुन लो, ये एक्सलेशन नहीं आया, ये डिसलेशन आया है, क्योंकि आप क्या कर रहे हो, मोशन को अपोज कर रहे हो force लगा के, है ना, तो रेस्ट पे आ रहा है तो वेलोसिटी डिक्रीज करेगी, इसलिए अगर आप चाहें तो यहाँ माइनस लगा सकते हैं, माइनस माइनस माइनस, ये force मोशन के ऑपोजिट डायरेक्शन में, इसलिए माइनस लगा के आप लिख सकते हो, तो ए की वैल्यू को आप नेगेटिव यहाँ पर ले सकते हो। ओके स्टूडेंट्स, लेकिन अगर आप ए की वैल्यू को नेगेटिव लोगे बच्चों तो यहाँ पर जो है आपका, अगर क्या लोगे, लेना ही पड़ेगा आपको, ठीक, तो ए की वैल्यू माइनस में आ रही है ऑब्वियसली, समझ में आ गया ए माइनस में क्यों आ रहा है, चैप्टर नंबर वन पढ़ के आए हो, बॉडी डिसलरेट हो रही है ना, तो एक्सेलरेशन तो नेगेटिव आएगा ही आएगा, बॉडी की वेलोसिटी डिक्रीज कर रही है भाई, चेक कर लो, पहले वो ट्वेंटी से चल रहा था, अब वो जीरो पे आ गया, ठीक। चलो तो फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन से टाइम निकाल लीजिए, टाइम बराबर कितना आ जाएगा, v minus u by a, value निकालिए, v कितना है जीरो माइनस यू कितना है, यू कितना है, यू कितना है ट्वेंटी डिवाइडेड बाय ए कितना है माइनस फोर, माइनस फोर आ रहा है, ए कितना आ रहा है माइनस फोर, ठीक, देख रहे हो ए कितना आ रहा है माइनस फोर, ठीक। तो यहाँ से हो जाएगा कितना zero minus twenty minus twenty divided by minus four, okay divided by minus four, minus से माइनस चला गया तो यहाँ से आएगा ट्वेंटी बाय फोर, और ट्वेंटी बाय फोर कितना होता है फाइव होता है, ठीक। सो ट्वेंटी बाय फोर कितना होता है फाइव होता है, तो यहाँ से आ गया acceleration is equals to five metre per second square, ठीक है, ये आ गया। ये देखिए इस तरीके से एक्सेलरेशन कह रहा हूँ, I am very sorry, I am very sorry students, मैं कुछ सोच रहा था <laughs> दिमाग मेरा कहीं और चला गया, कभी कभी हो जाता है। कल रात से एक्चुअल में रिकॉर्डिंग हो रही है, मैं इसको कंप्लीट करना चाहता हूँ। तो चलिए देखिए t is equals to twenty by four कितना हो जाएगा फाइव, फाइव सेकेंड्स, ठीक। तो फाइव सेकेंड तक आपको ट्वेंटी न्यूटन का force अपोजिट डायरेक्शन से लगा के रखना पड़ेगा, तो ये बॉडी क्या होगी, स्टॉप हो जाएगी, ठीक। ये इसको करने का पहला तरीका था, कर लीजिए, फिर मैं आपको सेकेंड मेथड बताता हूँ, कर लीजिए, वीडियो पॉज करके नोट करें बच्चे फटाफट, कर लिया। चलो अब देखो इसको करने का दूसरा तरीका जो है वो ये है कि आप एक काम करो बच्चों, इसमें आप बोल दो न्यूटन सेकेंड लॉ से, न्यूटन सेकेंड लॉ से आपको क्या पता है, न्यूटन सेकेंड लॉ से आपको पता है कि rate of change of momentum is proportionate to force applied, यानी कि force का फॉर्मूला जो होता है वो होता है आपका या तो एम इंटू ए या तो m in the bracket v minus u by t, ठीक। तो यहाँ से टाइम को इधर लाओ, force को इधर लाओ, तो टाइम इज इक्वल्स टू क्या आ जाएगा m in the bracket v minus u by f, okay. अब t is equals to mass कितना है चेक कर लो टू पॉइंट फाइव, तो मास रखा हमने two point five in the bracket v कितना रखेंगे जीरो माइनस यू कितना रखोगे, यू कितना है ट्वेंटी। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, जब आप force रखोगे तो ये force ट्वेंटी नहीं रखेंगे, माइनस ट्वेंटी रखेंगे, रिटार्डिंग force है भैया, बॉडी के मोशन के अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है, इसलिए माइनस टेन रखेंगे, एफ टेन नहीं रखेंगे, माइनस टेन रखेंगे, ठीक, ओके। नाउ तो यहाँ से टी इज इक्वल्स टू कितना आ जाएगा टू पॉइंट फाइव, ठीक, T is equals to कितना हो गया, 2.5। ओके, अब सुनो, इंटू जीरो माइनस ट्वेंटी क्या होता है, माइनस ट्वेंटी, तो ये आ जाएगा minus twenty divided by minus ten. Okay, अब देखो ये माइनस से माइनस गया और यहाँ से टी इज इक्वल्स टू कितना आ जाएगा, टी इज इक्वल्स टू कितना आ जाएगा, यहाँ से चेक कर लो, टी इज इक्वल्स टू आ जाएगा 2.5 इंटू यहाँ 20 बचा है क्योंकि माइनस से माइनस कट गया है ना, अपॉन में क्या है 10 है, ठीक। यहाँ से हटा दोगे पॉइंट जीरो आ जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कट गया, ऊपर बचेगा 25 into two divided by ten, ठीक। 25 इंटू टू होता है 50, 50 बाय टेन क्या होता है, 5 होता है। तो 5 सेकेंड आपका आंसर इस तरीके से भी निकल आएगा। ओके स्टूडेंट्स, नोट कर लीजिए। नाउ स्टूडेंट्स लेते हैं क्वेश्चन नंबर 32। कह रहा है the velocity of a body of mass 10 kilogram increases from 4 metre per second to 8 metre per second when a force acts on it for 2 second. बात समझो, एक बॉडी है बच्चों और इस बॉडी का कुछ ना कुछ मास होगा 10 किलोग्राम। यस, तो इसका मास कितना है 10 किलोग्राम, ठीक है स्टूडेंट्स। अब इसकी वेलोसिटी इंक्रीज हो जाती है, कितने से कितने चेक कर लो। इसकी जो वेलोसिटी है वो 4 मीटर पर सेकंड से इंक्रीज होकर 8 मीटर पर सेकंड हो जाती है। यानी कि जब आपने स्टार्टिंग में इसको देखा तो इसकी इनिशियल वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटी यानी कि यू कितना था, 4 मीटर पर सेकंड, ठीक। क्या हुआ कितने टाइम के बाद, after time t is equals to कितना टाइम निकल चुका है, 2 सेकंड। 2 सेकंड के बाद क्या हुआ, ये वेलोसिटी ऐसे चलती, ये बॉडी चलती गई चलती गई, यहाँ पे आपने चेक किया 2 सेकंड के बाद तो मास तो उतना ही होगा, मास तो आपका उतना ही होगा, मास तो चेंज होगा नहीं, मास तो 10 किलोग्राम है, लेकिन अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन उसकी वेलोसिटी चेंज हो गई, 4 से चेंज होके 8 हो गई, ठीक। तो उसकी वेलोसिटी, फाइनल वेलोसिटी हो गई 8 मीटर पर सेकेंड, ये लीजिए, ठीक। अब कह रहा है part A, what is the momentum before the force acts, okay, before the force act, जब तक हमने फोर्स नहीं लगाया था, देखो जब तक हमने फोर्स नहीं लगाया था ये कंडीशन थी, ये मास था और ये उसकी वेलोसिटी थी। मोमेंटम क्या होता है इतना सबको पता होगा, मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, मोमेंटम होता है mass into velocity. Okay students, so mass कितना है चेक कर लो, अभी फोर्स नहीं लगाया है, अभी उसकी वेलोसिटी कितनी है 4 मीटर पर सेकंड। भाई जब फोर्स लगाओगे तभी तो वेलोसिटी चेंज होगी, फोर्स वेलोसिटी को चेंज कर सकता है, आपको पता है, ठीक। अभी फोर्स नहीं लगाया, अभी हम जब, जब तक फोर्स नहीं लगाया है वो कंडीशन हम देख रहे हैं, तो उस टाइम मास कितना है 10, वेलोसिटी कितनी है 4, तो मास इंटू वेलोसिटी यानी कि 10 किलोग्राम और वेलोसिटी कितनी है 4 मीटर पर सेकेंड, ये लीजिए 10 फोर द 40, तो मोमेंटम कितना हो जाएगा 40 किलोग्राम मीटर पर सेकेंड, ठीक। तो पार्ट ए का आंसर आ गया आपका कितना, लिखते चलिए यहाँ पर, what is the momentum before the force act, so the answer is 40 kilogram metre per second. Momentum की यूनिट मत भूल जाना, किलोग्राम मीटर पर सेकेंड, ठीक। तो ये हो गया आपका पार्ट ए का आंसर, ठीक है, नोट करिए इतना, ये पार्ट ए का आंसर हो गया, ठीक, लिख देता हूं मैं, ये हो गया आपका पार्ट ए का आंसर, ठीक। अब पार्ट बी का आंसर यहाँ पे करते हैं, कलर चेंज कर लेते हैं। पार्ट बी का आंसर, पार्ट बी में क्या पूछा उसने, what is the momentum after the force acts. Force कितनी देर तक के लिए लगाया, 2 सेकंड तक के लिए। तो 2 सेकंड के बाद तो कंडीशन ऐसी हो गई, मास तो उतना ही है पर वेलोसिटी 8 हो गई, तो अब मोमेंटम कितना हो जाएगा पार्ट बी में, after moment, what is the momentum after the force acts, जब force एक्ट कर चुका तो मोमेंटम कितना होगा, मोमेंटम मास इंटू वेलोसिटी से देंगे। अब वेलोसिटी कितनी होगी force के लगाने से, 8, तो मास इंटू वेलोसिटी, मास कितना है 10 के जी और वेलोसिटी कितनी है 8 मीटर पर सेकेंड, ठीक। सो यहाँ से 10 इंटू एट कितना आ जाएगा, 80 किलोग्राम मीटर पर सेकेंड। ये लीजिए, तो पार्ट बी का जो आंसर है बच्चों वो कितना आ गया, वो आ गया 80 किलोग्राम मीटर पर सेकेंड, ठीक। Part C, what is the gain in the momentum per second. देखिए गेन इन मोमेंटम मतलब गेन इन मोमेंटम पर सेकेंड जो पूछा है। अब ये बड़ा मजेदार है, कुछ बच्चे क्या कर रहे होंगे इसमें केवल चेंज इन मोमेंटम निकाल ले रहे होंगे, यानी कि final momentum minus initial momentum आप कर दे रहे होगे। भाई ये क्या है, ये क्या है, ये जो आपने निकाला है ये क्या है, पीएफ है। पीएफ का मतलब फाइनल मोमेंटम, और ये क्या निकाला था आपने, पीआई, पीआई का मतलब इनिशियल मोमेंटम, ठीक। अब सुनो, चेंज इन मोमेंटम आप निकाल रहे होगे, आपका गलत आंसर आ रहा होगा। सुनो मैं बता रहा हूं, उसने क्वेश्चन ध्यान से पढ़ो, उसने बोला है what is the gain in the momentum per second, gain in the momentum per second, कह रहा है पर सेकंड मोमेंटम में कितना गेन होता है, यानी कि वो rate of change of momentum पूछ रहा है भाई, वो rate of change of momentum पूछ रहा है। और rate of change of momentum को हम कैसे दिखाते थे, याद है हमने न्यूटन सेकंड लॉ में पढ़ा था, ध्यान से सुन लीजिए, न्यूटन सेकंड लॉ में हमने पढ़ा था कि rate of change of momentum is proportionate to force, यानी कि force का जो फॉर्मूला निकल के आया था वो था m in the bracket v minus u by T. ये लीजिए, यही था। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, ये जो लिखा हुआ है, ये जो लिखा है, ये जो लिखा है, यही क्या है, यही क्या है, rate of change of momentum, यही क्या है, rate of change of momentum. देखो थोड़ा डिटेल में बता दूं क्या, देखो भाई, देखो खुद समझो आप भाई, कोई बॉडी है, ठीक, उसका मास m है, उसकी वेलोसिटी अभी u है, तो उसका मोमेंटम कितना होगा, m इंटू you, ठीक। और t time के बाद अगर इसका मास तो उतना ही लेकिन वेलोसिटी हो गई v, तो अब इसका मोमेंटम कितना होगा, m इंटू we, ठीक। तो t time में मोमेंटम में कितना गेन हुआ है, final momentum minus initial momentum. So in time t, in time t, t time में कितना गेन हुआ है, m v minus m u. Gain हुआ लॉस हुआ उससे मतलब नहीं है, बस आप सोचो कितना चेंज हुआ है मोमेंटम में। Final momentum minus initial momentum, ये टी टाइम में हुआ है, तो टी टाइम में अगर इतना हुआ है तो इन 1 यूनिट टाइम यानी कि 1 सेकेंड, in one second. Per unit time में कितना होगा, अगर टाइम को सेकंड में, भाई टी टाइम में इतना हुआ तो वन, वन टाइम में वन सेकंड में कितना होगा, ये टी जाके उधर डिवाइड लगा देगा। तो एम वी यूनिटरी मेथड पढ़ा है ना क्लास एट्थ में, नहीं पता है तो सुन लो। टी टाइम में अगर इतना तो वन टाइम में यानी कि वन सेकंड में टी जाके उधर डिवाइड लगा देगा। लो ये हो गया, यहाँ से एम कॉमन ले लोगे, क्या आ जाएगा, v minus U by T आ जाएगा। ये लीजिए, यही तो क्या है, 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 gain in momentum per second. भाई ये क्या था, ये gain in momentum T time में था। वन टाइम में निकालना है, अगर पर टाइम में निकालना है तो टाइम से डिवाइड लगाना होगा, ठीक। और यही जो गेन इन मोमेंटम है या यही जो rate of change of momentum है, यही force है, यही force है। यानी कि पार्ट सी और पार्ट डी का जो आंसर है वो आपका सेम आएगा। What is the gain in the momentum per second? तो gain in the momentum per second is given by rate of change of momentum, ठीक। तो यहाँ पे मैं कर रहा हूँ, सबको हटाना पड़ेगा। पार्ट ए पार्ट बी का सॉल्यूशन हटा रहा हूँ, नोट कर लीजिए इसको। देखिए gain in momentum per second, per second मतलब एक सेकेंड में कितना मोमेंटम में गेन हुआ, it is equals to rate of change of momentum, rate of change of momentum. और rate of change of momentum निकालते हैं m in the bracket v minus U by T से, निकाल लीजिए। एम कितना है 10, in the bracket v minus U, v कितना है 8 माइनस यू कितना है 4 डिवाइडेड बाय टाइम, टाइम कितना है, टाइम है टोटल 2 सेकेंड, ठीक। सॉल्व करिए, कैसे करेंगे सॉल्व, यहाँ पे करते हैं। देखिए टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन, एट माइनस फोर फोर, फाइव इंटू फोर ट्वेंटी, सो ट्वेंटी किलोग्राम मीटर पर सेकेंड। नाउ स्टूडेंट्स, तो देखिए आंसर कितना आ रहा है, 20 किलोग्राम मीटर पर सेकेंड, पर सेकेंड होना चाहिए था। क्यों? क्योंकि ध्यान से चेक करो यूनिट क्या होगा यहाँ पर। देखिए बात समझिए जरा, यूनिट कैसे आएगा बच्चों। यूनिट के लिए अगर आप परेशान हो मैं आपको दिखा दूँ, यूनिट यहाँ पर क्या होगा, पर सेकेंड स्क्वायर होगा नीचे। पता है क्यों? क्योंकि आप यहाँ से देखो फॉर्मूला क्या होता है ये वाला force का, ये देखिए force is या rate of change of momentum is equals to what, या rate of change of momentum is directly proportional to force. Okay, तो ये एम देखिए v minus U by T। अब आप खुद दिमाग लगाओ कि नीचे टाइम का यूनिट सेकंड, मास का यूनिट किलोग्राम और वेलोसिटी का सब्ट्रैक्ट करोगे तो वेलोसिटी का यूनिट आएगा मीटर पर सेकंड। ये वाला सेकंड नीचे आएगा, सेकंड इंटू सेकंड क्या करेगा, सेकंड स्क्वायर, ठीक। तो किलोग्राम मीटर पर सेकंड स्क्वायर, इसका मतलब पता है क्या है? इसका मतलब ये है कि 20 Kilogram metre per second per second, ये मतलब इसका, यानी कि किलोग्राम मीटर पर सेकंड किसका यूनिट है, मोमेंटम का। ये देखिए चेंज इन मोमेंटम का भाई एम इंटू वेलोसिटी का यूनिट, एम का मास, एम का यूनिट मास और वेलोसिटी का मीटर पर सेकंड, ठीक। तो ये देखिए ये क्या है, change in momentum 20 kilogram metre per second, change in momentum हो रहा है पर सेकंड, हर एक सेकंड, यानी कि हर एक सेकंड 20 किलोग्राम मीटर पर सेकंड के मोमेंटम का क्या हो रहा है, गेन हो रहा है, ठीक, ये चीज हो गई। और बस यही बात है। तो पार्ट सी का जो आंसर है वो कितना हो जाएगा, पार्ट सी का जो आंसर है वो हो जाएगा 20 यूनिट, ध्यान से रखिएगा, पार्ट सी का जो आंसर है 20 kilogram metre per second square लिखना है, किलोग्राम मीटर पर सेकंड मत लिख देना, क्योंकि इसके पहले तो केवल उसने हमसे क्या पूछा था, मोमेंटम पूछा था। अब वो पूछ रहा है कि कितना मोमेंटम गेन होगा पर सेकंड, पर सेकंड लगा दिया ना कि हर एक सेकंड में कितना मोमेंटम गेन होगा, तो एक सेकंड में इतना मोमेंटम गेन होगा, 20 किलोग्राम मीटर पर सेकंड का मोमेंटम। ये मोमेंटम की यूनिट है और ये नीचे पर सेकंड का मतलब 1 यूनिट टाइम में, ओके, गलत मत कर देना, ठीक। Now what is the value of the force, अब हमने आपको बताया कि जितना rate of change of momentum है, यानी कि जितना पर सेकंड मोमेंटम में चेंज आ रहा है वही क्या है, force है। तो force बराबर कितना हो जाएगा, यहाँ से force बराबर कितना हो जाएगा, force बराबर भी इतना ही हो जाएगा, और ये हम निकाल चुके हैं कितना है 20। बस करना कुछ नहीं है, ये जो kilogram metre per second square लिखा रहता है यही क्या होता है, न्यूटन होता है, इसी को न्यूटन बोला गया, इसी को न्यूटन बोला जाता है। ये लीजिए, ठीक, न्यूटन की डेफिनेशन में मैंने आपको बताया भी था कि कैसे kilogram metre per second square को न्यूटन बोलते हैं। सो पार्ट डी का जो आंसर है वो कितना है, 20 न्यूटन है। ओके स्टूडेंट्स, तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को हम करेंगे। सो नोट कर लीजिए।